रात में नट और नटनी अभी भी भूतिया तोर पर यहां पर मौजूद हैं और रात में इस किले में आने के लिए पूर्टा पावंदी होती है अभी भी यहां पर उनका साया है या फिर उनकी आत्माई भटक रही है जो भूतों का डर है लोगों को वह उनके अंदर से खतम हो इस वज़य से कृतिम रूप से यहां पर हनुमान जी की स्थापना की गई थी और हम लोग के अंदर गए हुए थे जिसमें सबसे ज़्यादा को डल लग रहा था वह राम जिया राम का बजन कर रही थी तो है लो दोस्तों नमस्कार अभी हम आए हुए हैं गड़पेरा में गड़पेरा जो की सागर सहर से जहांसी लविटपुर रोड पर 10 किलोमेटर की दोरी पर है और गड़पेरा को पुराना सागर भी कहा जाता ह यह गड़पेरा दांगी राजाओं की राजधानी रहा करता था पहले और इसकी जो प्राचेंता है वह राजा संग्राम सेंके समय की है उसके बाद में इस पर दांगी राजाओं ने या दांगी सासकों ने दांगी राजपुर सासकों ने कबजा कर लिया और वह इनके अं यहां पर हनुमान जी का प्रशिद मंदिर भी है, जो की यहां के किले के इतिहास को लेके बाद में बनाया गया, यहां पर ऐसा यहां के जानकार बताते हैं, जो की यह आपको पीछे दिखरा होगा, तो हम आपको उपर ले चलते हैं, सबसे पहले हम करते हैं हनुमान जी की दर और दोस्तों जो भी घड़ पर आए ना तो सबसे पहले लाठी देख लें क्योंकि यहां पर बहुत सारे बंदल है यह दिखने होंगे और पर कोई भी सावल लिया है तेना फिल यह बंदल लोगना खींच लेते हैं इसलिए उनको पिटाई लगाने के लिए लाठी है क्योंकि इस के लिए के लिए वहें क्लिए पर ले जाकि और और नटनी की कहानी तो और यह अब हम सच्चा यह बत नहीं है मतलब रात में नेट और नेट नहीं जो पती बतने कहे जाते हैं वह दिखाई देते हैं अब कितनी सच्चा यह पता नहीं तो दोस्तों यह यहां से एक रास्ता यह चले जाता है के लिए के तरफ और यह दूसरा रास्ता जो आर्टिफिशल मंदिर बनाए यहां पर अभी हमा चुके हैं यह मंदिर है आंका जो की यहां की जैसी कहानी है के लेको लेकर उसके बाद यह मंदिर का निर्मान कराया गया तकि भूर्तों का साया कम रहे हनुमान जी की स्थापना की गई तो दोस्तों यह है यहां पर किले का प्रविश्दवार पीछे आपने देखा हमारे दर्सान हो चुके हैं पीछे मंदिर अब हम चलते हैं किले की तरह तो दोस्तों यह है किला का रास्ता किला आपको दिख रहा होगा आंगे तो यहां पर है एक भूत और भूतनी की कहानी तो उन से जाके मैं भूत-भूतनी से आपको मिलवाती हूं ठीक है जैसी राम बोलके तो बने रहिए मेरे वीडियो में तो दोस्तों यहां पर प्राचीन समय में जो राजा हुआ करते थे उनके राज्ज में एक नट और नटनी थे नट नटनी एक करतब दिखाने वाले इस तरीके से अभी आपने नुकड़ों पर या फिर नलियों में मेलों में देखा होगा करतब दिखाते हुए तो वह नट और नटनी यहां पर इनके सासनकाल में राज्ज में करतब दिखाया करते थे और काफी उनका जो करतब था वो प्रिचलित था तो राजा ने उस नट और नटनी के जोड़े से कहा कि अगर आप हमें खुस कर देते हैं खुस करने में कंडिशन यह थी कि ऐसा बताया जाता है किले के एक छोड़ से रस्टी बांदी गई थी पहाड़ पर किसी दूसरे छोड़ पर अब वो पता नहीं कौन सा पहाड़ हो सकता है इसका आइडिया नहीं है उलेक भी नहीं है और अगर नटनी वह है रस्टी को पार कर लेती है तो राजा उसे आधा अपना सामराज दे देगा कंडिशन ये थी कि पूरी रस्टी उसे पार करना है लेकिन इस सब में राणी ने चाल कर दी कि राणी को लगा कि अगर यह आधा सामराज दे देगा तो हमें क्या बचेगा तो जैसे ही वो नटनी आधी दूरी पर पहुँची तो राणी ने रस्टी काट दी अब जैसे ही रस्टी काटी तो वो गिर गई और उसकी मौत हो गई जो नट था उसकी नटनी की वियोग में सदमे में मौत हो गई और ऐसा माना जाता है कहा जाता है यहां के ग्रामिन लो आदमी कोई आ आप देख रहे हैं ये यहां का सीसमहल है अगर आपको दिखाई दे रहा हो इप magic करना की दिखाता हूं यह आप कांच दिखिरा हलका हलका यह का सीसमहल है जो की दो तीन खंडों में हैं और ये लगभग जरजर हालत में हैं लोग अभी भी बैसे इसको उपर जाते हैं बाकी मैं सलाय दूँगा आपके लिए कि आप कभी भी आये जब भी घुमने तो उपर ना चाहें क्योंकि ये कोई खत्रे से खाली नहीं है पुरानी इमारत है ज तो नहीं पता लेकिन ऐसा भी बोलते हैं लोग कि नट इबं नटनी भूतिया तोर पर अभी भी यहां पर उनका साया है या फिर उनकी आत्माएं भटक रही हैं और फिर इस तरीके से नटने और नटनी ने यहां के राजा को शराप दिया कि तुम्हारा सामराज खतम हो जा आधी सामराज आधी संपत्ति जाने के डर से तो किले की हालत कुछ इस तरीके से हो चुकी है खंडर हो चुकी है पूरी की पूरी आप लोग देख सकते हैं यह यहां पर अंदर का नजारा कुछ ऐसा है हाँ और कुछ है मानता यह भी है कि जो हनुमान जी का मंदेर बाद में इसलिए बनवाया गया ताकि वह नट एबमनट नटनी की आत्मा से यहां पर लोगों को छट्कारा मिले ओर जो भूटों का डर है लोगों को वह उनके अंदर से यहां के गरामिर लोगों का या फिर आसबास के लोगों का खतम हो इस वज़ districts रूप से यहां पर हनुमान जी की स्थापना की गई थी और यहां पर हम लोग के अंदर गए हुए थे यहां का कुछ मजारा है पुराने के लिए हैं और दोस्तों इस के पीछे भी यहां पर पीछे कोई मंदिर है जहां पर हम लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं अभी समय भाव के कारण बाकि अगर आप कभी आएं तो आप घुमने जा सकते हैं और दोस्तों यहां पर गड़ पैरा में असाड माहे में प्रत्यक साल बहुत बड़ा मेले कायोजन भी होता है बहुत सारी यहां पर द तो दोस्तों इस ब्लॉग को हम आई पर एंड करते हैं आई होप कि आपको यह ब्लॉग पसंद आया होगा और हम लोग इतनी महिनत कर रहे हैं तो आप लोग प्लीज मुझे सपोर्ट करिए ठीक है वीडियो को पूरा देखे थैंक्यू